Hello students, good morning. कैसे हैं आप लोग? मैं हूं सचिन और फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel ESZ Academy पे। तो आज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं Tricky Network Theory का लेक्चर नंबर नाइन। तो जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे हमारा Tricky Network Theory का सीरीज चल रहा है और इस सीरीज में हम लोग डील करने वाले हैं अच्छे अच्छे question with tricks and with concept. तो आज हम आपके लिए कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाए हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और Effective Resistance से रिलेटेड। और देखिएगा बिना कॉपी और पेन निकाले हुए आपको सॉल्व करना है, इसे पाँच सेकंड में बस क्वेश्चन को उड़ा देंगे यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, क्वेश्चन को हम लोग पढ़ लेते हैं। Find the effective resistance across the terminal in the circuit shown below. तो ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। यहाँ पर क्या करना है आपका across the target terminal A B मुझे Effective Resistance यहाँ पर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो आपके पास में सबसे पहले यहाँ पर टारगेट टर्मिनल क्या है, ये आपका टारगेट टर्मिनल है ए बी, जिसके अक्रॉस मुझे Effective Resistance find करना है, this is R A B equal to what, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बिना कॉपी और पेन उठाए हुए यहाँ पर सॉल्व कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आपको माइंड में ही कैलकुलेट करना है कि देखिए टू टू का फोर, फोर फोर का टू, टू टू का फोर, फोर फोर का टू, टू टू का फोर एंड फोर फोर का टू, एंड फाइनली आंसर क्या हो जाएगा आपका, that is to होगा। तो ऐसे सर्किट में जो स्मॉलेस्ट रेजिस्टेंस होगा, अगर इस टाइप टाइप का लैडर बन रहा है तो इसमें जो स्मॉलेस्ट रेजिस्टेंस होगा वही उसका आंसर आने वाला है, ठीक है। तो आप ऑब्जेक्टिव को बिना देखे हुए यहाँ पर क्या कर सकते हो, बिना सॉल्व किए हुए यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आपको टिक मार सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर देखिए किस तरह से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यह मेरा टारगेट टर्मिनल है, इसके अक्रॉस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है। तो सबसे पहले देखेंगे कि कौन कौन सा पैरेलल और कौन कौन सा सीरीज कनेक्शन यहाँ पर कनेक्टेड है। तो देखिए यहाँ से आपका क्या है, यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये सेम पाथ है, तो ये दोनों रेजिस्टेंस किसमें है, सीरीज कनेक्शन में है। तो ये टू ओम और टू ओम किसमें है, सीरीज कनेक्शन में है। तो ये टू और टू का क्या हो जाएगा यहाँ पे, टू एंड टू का क्या हो जाएगा, फोर ओम हो जाएगा। ये फोर ओम और अगेन फोर ओम किसमें है, ये दोनों आप देखिए, ये फोर ओम और फोर ओम किसमें आ जाएंगे, पैरेलल में आ जाएंगे। अगर मैं यहाँ पर एक पॉइंट दे दूँ एम, तो आपको पता होगा, देखो ए, ए और एम के बीच में क्या है, ये फोर ओम, और अगेन ए और एम के बीच में ये क्या है, this is four ohm. तो फोर ओम और फोर ओम क्या किसमें हो जाएंगे, पैरेलल में हो जाएंगे, ठीक है। अगर दो सेम पॉइंट के बीच में डिफरेंट एलिमेंट कनेक्टेड हो तो कैसा कनेक्शन होता है, that is parallel connection. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, फोर फोर का क्या हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा, फोर फोर का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये दोनों का क्या हो जाएगा, this is to ohm हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि अगर N number of identical resistance अगर पैरेलल में कनेक्टेड है तो उसका जो Effective Resistance होता है टारगेट टर्मिनल के क्रॉस, वो क्या होता है, value of resistance by number of resistance, ठीक है। तो यहाँ पर उतना कैलकुलेट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि अगर N number of identical resistances are connected in parallel तो उसका क्या होगा आपका Effective Resistance जो होगा अक्रॉस the target terminal क्या होगा आपका, this is एन टाइम्स अगर इस तरह से रिपीट हो रहा है तो यहाँ पर जो आपका Effective Resistance होगा across the terminal A B that will be equal to R by N, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिस इज वैल्यू और डिवाइड बाई क्या होगा, नंबर, वैल्यू बाई नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, this is four and four identical resistance parallel में कनेक्टेड था, किसके अक्रॉस, अक्रॉस टर्मिनल ए एम, तो फोर फोर का क्या हो गया टू, इसका क्या हो गया फोर फोर का टू हो गया। अब अगेन टू ओम और टू ओम किसमें है, सीरीज में है, तो टू टू का क्या हो जाएगा, this is four ohm. Again four ohm और फोर ओम क्या है, पैरेलल में कनेक्टेड है, तो ये फोर फोर का क्या हो जाएगा आपका, दैट इज टू ओम। फिर अगेन टू ओम और टू ओम किस में आ जाएंगे, ये ओवरऑल के साथ में सीरीज में टू टू का क्या हो जाएगा फोर ओम। अगेन फोर ओम और फोर ओम किस में आ जाएंगे, पैरेलल में आ जाएंगे, तो फोर फोर का क्या हो जाएगा टू ओम। फिर अगेन टू और टू किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे, तो टू टू का फोर ओम। अगेन फोर और फोर किस में आ जाएंगे, पैरेलल में, तो फोर फाइनली क्या, क्या बचेगा, that is four parallel with four, तो that will be equal to two ohm. So two ohm is the right answer, ठीक है। तो आपको पेन और कॉपी निकालने की भी जरूरत नहीं है, बस देख करके एक बार माइंड में कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है, कि इसका जो स्मॉलेस्ट रेजिस्टेंस होगा वही उसका आंसर आने वाला है, दैट इज टू ओम, ठीक है। अब चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। Find the effective resistance across the terminal A B in the circuit shown below. तो ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा आपके बोर्ड पे, that is equivalent resistance find करना है अक्रॉस द टारगेट टर्मिनल हमारा दिया हुआ है ए बी, ठीक है, ए बी टारगेट टर्मिनल दिया हुआ है, तो इसके अक्रॉस मुझे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है कि आर ए बी का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो अगेन आपका उसी टाइप का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू सेम टाइप का क्वेश्चन है, यहाँ पर केवल वैल्यू चेंज है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था, इस टाइप के क्वेश्चन में जो आपका स्मॉलेस्ट रेजिस्टेंस होगा वही आंसर आने वाला है, तो इसका आंसर जो होगा आपका आंसर को जो होगा फाइव ओम होगा, ठीक है। देखिए कैसे होगा, सबसे पहले यहाँ पर देखिए ये आपका टारगेट टर्मिनल है, ये दोनों किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे, तो फाइव फाइव का क्या हो गया टेन ओम। ये टेन ओम और टेन ओम क्या हो जाएगा, पैरेलल में आ जाएगा, तो ये टेन टेन का क्या हो जाएगा आपका, टेन टेन का हो जाएगा, दैट इज फाइव ओम। अगेन ये फाइव, ये फाइव और ये फाइव किस में आ जाएगा आपका, दैट इज सीरीज में आ जाएगा, तो ये फाइव फाइव का क्या हो जाएगा आपका, दिस इज टेन ओम। फिर अगेन ये टेन और ये टेन क्या हो जाएगा, पैरेलल कॉम्बिनेशन में हो जाएगा, तो ये टेन और टेन किस किस में आ जाएगा, फाइव ओम। अगेन फाइव और फाइव ये दोनों किस में आ जाएंगे, सीरीज कनेक्शन में, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका टेन ओम। फिर अगेन टेन और टेन ये दोनों पैरेलल में आ जाएंगे, तो ये दोनों का क्या हो जाएगा फाइव ओम। अगेन फाइव और फाइव किस में आ जाएगा, सीरीज में आ जाएंगे, तो फाइव फाइव का हो जाएगा टेन ओम। और फिर अगेन टेन और टेन किस में आ जाएंगे, पैरेलल में हो जाएगा, so this is equal to five ohm. So क्या हो जाएगा, five ohm is the right answer, ठीक है। तो इस तरह से आप देखिए series parallel series parallel series parallel और फाइनली क्या है, पैरेलल कनेक्शन में आ जाएंगे टेन और टेन, तो फाइनली कितना हो जाएगा आंसर, दैट इज टेन टेन का पैरेलल क्या हो जाएगा फाइव ओम। तो ऐसे क्वेश्चन का जो आंसर होगा that will be the smallest value of resistance जो होगा वही उसका आंसर आने वाला है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन आपका हो गया, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, ठीक है। ये क्वेश्चन को हम लोग हो गया, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आ रहा होगा, ठीक है, that is question number three. Question को पढ़ लेते हैं।
Find the effective resistance across the terminal A B in the circuit shown below. ठीक है, चलिए स्क्रीन से हटाइए इसको, जल्दी से फटाफट उड़ाते हैं, पाँच सेकंड में उड़ा देंगे क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन आपके पास में है, ठीक है। इसमें क्या करना है, across the target terminal A B के अक्रॉस मुझे क्या करना है, Effective Resistance find करना है। सो टारगेट टर्मिनल हमारा क्या है, that is A B. अब इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, ठीक है। यहाँ पर आपको एक साइमेट्रिकल फिगर दिख रहा होगा, और अगर हम लोग बात करें तो एक व्हीट स्टोन ब्रिज भी यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। बहुत सारे व्हीट स्टोन ब्रिज यहाँ पे बन रहे होंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, आप पर बेसिक अगर पता होगा व्हीट स्टोन ब्रिज का, this is the balance Wheatstone bridge यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। This is, देखो ये दोनों का रेशियो और ये दोनों का रेशियो क्या है, ये सेम है, तो ये रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, जो फिफ्थ रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि बैलेंस व्हीट स्टोन ब्रिज का कॉन्सेप्ट क्या होता है, जब R one, R one by R two और equal to R three by R four होता है, तो बीच में जो फिफ्थ रेजिस्टेंस होता है उसके थ्रू थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं करता। अगर आप मीटर लगाओगे that will show zero deflection, तो उसको हम लोग ओपन सर्किट से रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। ये आपको कॉन्सेप्ट पता होगा। फिर यहाँ पर देखिए आपका फिर अगेन क्या हो रहा है, ये, ये दोनों एक दूसरे के साथ में क्या बना रहा है, व्हीट स्टोन ब्रिज बना रहा है। यहाँ पर आर बाई आर और आर बाई आर का रेशियो सेम हो गया, तो ये भी रेजिस्टेंस यहाँ से हट जाएगा। फिर अगेन एक और व्हीट स्टोन ब्रिज यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, आर बाई आर और आर बाई आर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बैलेंस हो गया, ठीक है, ये दोनों, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये रेजिस्टेंस भी यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। उसी तरह से फिर अगेन एक और व्हीट स्टोन ब्रिज बन रहा, तो ये भी रेजिस्टेंस यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। तो फाइनली क्या हो जाएगा, जैसे ही ये रेजिस्टेंस हट जाएगा, इसी में कर देते हैं, ये रेजिस्टेंस आपका हट गया, ठीक है, ये भी रेजिस्टेंस हट गया, सारे ओपन सर्किट हो गए। जैसे ही ओपन सर्किट हो गए तो अब क्या हो गया हमारे पास, ठीक है, ये दोनों सीरीज में आ गया, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू आर हो जाएगा, ये टू आर, फिर अगेन इसका भी क्या हो जाएगा टू आर हो जाएगा, फिर इसका भी क्या हो जाएगा टू आर हो जाएगा। तो इस तरह से टोटल कितने टाइम्स रिपीट होंगे, टू आर टू आर, जो सारे पैरेलल में कनेक्टेड हैं आपस में, टू आर, ये सारे क्या हैं पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, वैल्यू बाई नंबर, वैल्यू क्या है two R, one two three four five, तो फाइव टाइम्स रिपीट हो रहा है, so two R by five is the right answer, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन को हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके स्क्रीन के सामने आ रहा होगा next question, that is question number four, ठीक है। क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। Find the effective resistance across the terminal A B in the circuit shown below. ये क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा यहाँ पे आपका बोर्ड पे। तो यहाँ पर हमारा टारगेट टर्मिनल क्या है, ए बी है, जिसके अक्रॉस आपका Effective Resistance इसमें कैलकुलेट करने के लिए कहा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक मेथड बताऊंगा, that is symmetricity method. यहाँ से आपको जैसे ये मेथड को आप सीख लोगे तो पाँच सेकेंड में चुटकियों में उड़ा दोगे क्वेश्चन को, ठीक है। कुछ क्वेश्चन में है ही नहीं, बड़े बड़े क्वेश्चन जो साइमेट्रिसिटी वाले क्वेश्चन होंगे एक पाँच सेकंड में उड़ जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखें तो अगर मैं एक्सिस ऑफ साइमेट्री का थोड़ा कॉन्सेप्ट आपको बताऊँ, this is axis of symmetry. Axis of symmetry का अगर हम लोग कॉन्सेप्ट बताएं तो एक्सिस ऑफ साइमेट्री वो लाइन होता है जो कि पूरे नेटवर्क को दो आइडेंटिकल पार्ट में स्प्लिट कर देता है, ठीक है। उस दोनों आइडेंटिकल पार्ट को आपस में अगर आप क्या करोगे, सुपर इम्पोज करोगे तो एक दूसरे को क्या कर लेगा, पूरा एक दूसरे को सुपर इम्पोज कर लेगा, ठीक है। सो एक्सिस ऑफ साइमेट्री जो आपका होगा, दो दो टाइप का यहाँ पर एक्सिस ऑफ साइमेट्री होता है, ठीक है। एक आपका होता है परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री और दूसरा क्या होता है, पैरेलल एक्सिस ऑफ साइमेट्री होता है, ठीक है। जो परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री है, ठीक है, वो क्या होगा, आपका टारगेट टर्मिनल जो हमारा है जिसके अक्रॉस आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए बोला गया है, ठीक है, उसके परपेंडिकुलर होगा। This is the axis of symmetry, ठीक है, this is axis of symmetry और ये आपका क्या है, टारगेट टर्मिनल है, ठीक है। ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे से परपेंडिकुलर होंगे। सो जो this is the axis of symmetry, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, this is perpendicular axis of symmetry. अगर पैरेलल एक्सिस ऑफ साइमेट्री की बात करें तो यहाँ पर क्या होगा, पैरेलल एक्सिस ऑफ साइमेट्री जो होगा that is parallel to the target terminal. ये भी है मेरा क्या है, this is axis of symmetry X X dash, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, जो आपका टारगेट टर्मिनल उससे क्या होगा, पैरेलल होगा। तो आपको यहाँ पर दो पॉइंट याद रखना है। पहला पॉइंट क्या याद रखना है आपको, जो भी लिंक और ज्वाइंट एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे लाई करेगा उसको आप सिंपली क्या करो, हटा दो वहां से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट है, that is any link और joint that lies on the axis of symmetry can be simply remove, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं कि आपका जो भी लिंक और ज्वाइंट, जो भी लिंक और ज्वाइंट होगा कहाँ पे लाई करेगा, that lies, that lies on the axis of symmetry, on the axis of symmetry, on the axis of symmetry can be removed, can be removed, ठीक है, और ओपेंड, उसको ओपन कर सकते हैं, ठीक है। एनी लिंक और joint that lies on the axis of symmetry can be simply remove, ठीक है। और सेकंड पॉइंट आपको क्या याद रखना है कि अगर परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री आपका बन रहा है तो उस परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे जो भी रेजिस्टेंस आएंगे, उस पर जो भी रेजिस्टेंस लाई करेगा on the perpendicular axis of symmetry, उसको आप सिंपली क्या करोगे, वहां से शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस कर दोगे, उसको रिमूव कर दोगे, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं कि एनी रेजिस्टेंस, ठीक है, क्योंकि क्या होता है, जो एक्सिस ऑफ साइमेट्री आपका जो होता है that is equipotential line, axis of symmetry is the equipotential line. तो उस एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे आने वाला हर पॉइंट क्या होगा, इक्विपोटेंशियल पॉइंट होगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि जब वो axis of symmetry equipotential line है तो उस पर आने वाला रेजिस्टेंस सारा किससे रिप्लेस हो जाएगा, दैट इज शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर any resistance lies on the perpendicular axis of symmetry, axis of symmetry can be can be removed, उसको क्या करो, रिमूव कर दो। और रिमूव करने का मतलब क्या करो, replace with short circuit, replaced with short circuit, short circuit से उसे क्या करो, रिप्लेस कर दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर शॉर्ट सर्किट से करो, ओपन सर्किट से करो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों से करोगे आंसर सेम आएगा, ठीक है। मतलब जो भी आपका एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे रेजिस्टेंस लाई करेगा उसको सिंपली रिमूव कर देंगे। रिमूव करने का मतलब या तो उसको ओपन करो, शॉर्ट करो, दोनों से आंसर क्या होगा, सेम ही आने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपका टारगेट टर्मिनल में हमारा क्या है, this is A B terminal. ये क्या है आपका टारगेट टर्मिनल, जिसके अक्रॉस आपको क्या है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है। अब देखिए यहाँ पर एक्सिस ऑफ साइमेट्री आपका बन रहा है, ठीक है, this is the axis of symmetry. देखिए ये आपका एक्सिस ऑफ साइमेट्री बन रहा है, ठीक है। So X X dash, this is the axis of symmetry. अब यहाँ पर ये एक्सिस ऑफ साइमेट्री कैसा, परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री है, क्योंकि ये टारगेट टर्मिनल से क्या है, परपेंडिकुलर, ये टारगेट टर्मिनल और ये एक्सिस ऑफ साइमेट्री है, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे से क्या है, परपेंडिकुलर है। तो ये क्या है आपका, this is perpendicular axis of, perpendicular axis of symmetry है। तो अगर ये परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री है तो इस पे आने वाला कोई भी लिंक और ज्वाइंट जो होगा उसको हम लोग सिंपली क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो ये लिंक यहाँ पर बन रहा था, ठीक है, तो यहाँ से क्या हुआ, इसको ये सिंपली रिमूव कर दिया, तो ये भी क्या हो गया, सिंपली रिमूव हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन में कुछ नहीं रहा, अगर आप इसको सॉल्व करते तो बहुत टाइम लगता, आप स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन करते, बहुत सारी चीज़ें जो आपका कन्वेंशनल मेथड है वो आप यूज करोगे तो वहाँ पर काफ़ी टाइम लग जाएगा। लेकिन आपको क्या है, आज कंपटीशन का दौर है और कंपटीशन में क्या करना, आपको आगे निकलना है, आपको सिलेक्शन लेना है तो कुछ स्मार्ट वे आपको अप्लाई करना ही पड़ेगा, यूज करना ही पड़ेगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा। अदरवाइज सारे कन्वेंशनल मेथड यूज करते रहो, स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको सिंपली क्या करेंगे, इसको ओपन कर देंगे, ये लिंक और ओपन जैसे ओपन हो गया, बस ये सिंपल सा क्वेश्चन बहुत सिंपल हो गया। अब यहाँ पर क्या है, ये दोनों क्या हो गया आपका, आर आर का क्या हो गया, टू आर हो गया, ये आर आर का क्या हो गया, अगेन टू आर हो गया, ये टू आर टू आर किस में है, पैरेलल कनेक्शन में, आर और टू आर का क्या होता है, parallel combination two R by three करके देख लो। यहाँ पर भी टू आर और आर का क्या हो जाएगा, ये दोनों का parallel combination two R by three, ये टू आर बाई थ्री यहाँ से आ जाएगा। अब ये two R by three R और आर किस में आ जाएंगे, सीरीज में, R R two R plus two R by three, तो क्या होगा, two R plus two R by three, और ये ओवरऑल के साथ में क्या है, ये दैट इज पैरेलल में, that is two R by three, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा आपका बताइए, यहाँ से कितना आ गया, आर आर का two R, two R plus two R by three और parallel with two R by three, क्या हो जाएगा आपका, देखिए सिक्स, और ये क्या हो जाएगा आपका two eight R by eight R by three और पैरेलल विथ क्या हो गया टू आर बाई थ्री, ऐसा आ गया। अब ये क्या हो जाएगा आपका R one R two by R one plus R two, इसको कैलकुलेट करो क्या हो जाएगा सिक्सटीन आर स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा आपका नाइन और डिवाइड बाई क्या हो जाएगा ten R, ten R upon ten R upon three, ठीक है। तो ये आर से आर कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका थ्री थ्री जा नाइन, तो क्या हो जाएगा अब सिक्सटीन बाई थ्री और इंटू क्या बच जाएगा यहाँ पर टेन, ठीक है, और ये आर, तो कितना हो जाएगा बताइए, यहाँ से आपका टू से टू फाइव एंड टू से फाइव बार में, ठीक है, दो से दो से आपका कितना होगा एट, ठीक है, तो कितना हो गया that is eight R upon fifteen, ये कितना हो गया that is eight R by fifteen, ठीक है। तो इस तरह से आप सॉल्व कर लोगे डायरेक्टली। बस दो ही चीज़ ध्यान रखना है, कोई भी परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे अगर कोई रेजिस्टेंस होगा उसको डायरेक्टली रिप्लेस कर दो शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट से, साथ में कोई भी लिंक और ज्वाइंट जो लाई कर रहा है एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे रिमूव कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, that is question number five, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। Find the effective resistance across the terminal MN in the circuit shown below, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को हटाइए स्क्रीन से। तो ये क्वेश्चन है आपके सामने, ठीक है। इसमें इस सर्किट दिया हुआ है आपका और सारे आइडेंटिकल रेजिस्टेंस कनेक्टेड हैं। इसमें फाइंड करना है effective resistance across the terminal M N, that is R M N क्या होने वाला है, ठीक है। तो फिर यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं that is axis of symmetry का कॉन्सेप्ट। तो आइए देखिए यहाँ पर कैसे हम लोग यूज करने वाले हैं एक्सिस ऑफ साइमेट्री, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका टारगेट टर्मिनल ये है, आपका एक एक्सिस ऑफ साइमेट्री यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये एक्सिस ऑफ साइमेट्री आपका बन रहा है, this is the perpendicular axis of symmetry. ये क्या है आपका परपेंडिकुलर एक्सिस ऑफ साइमेट्री, क्योंकि this is perpendicular to the target terminal, perpendicular axis of symmetry, perpendicular axis of symmetry, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मैंने बताया था कि कोई भी लिंक और joint that lies on the perpendicular axis of symmetry और parallel axis of symmetry can be remove, ठीक है। जो भी एक्सिस ऑफ साइमेट्री पे लिंक और ज्वाइंट होगा उसको हटा दीजिए, तो ये हट गया, यहाँ से लिंक हटा दो, ठीक है। आप सभी क्या करो, लिंक को हटा दीजिए, ठीक है। जैसे ये दोनों लिंक हट गया उसके बाद क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, ठीक है। बहुत ही पाँच सेकंड में उड़ा देंगे क्वेश्चन को। देखिए यहाँ पर, ठीक है, ये आर आर का क्या हो गया, टू आर हो गया, ये आर आर का क्या हो गया, दिस इज टू आर हो गया, ये टू आर और टू आर किस में आ गए, ये टू आर और टू आर का क्या हो जाएगा, पैरेलल कॉम्बिनेशन, ये आर हो जाएगा, ठीक है, ये आर हो गया, ये पूरा ओवरऑल आर हो जाएगा, ठीक है। ये आर, फिर ये आर और आर, ये तीनों किस में हो गए, सीरीज कनेक्शन में हो गया। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर आर प्लस ये ओवरऑल, ये कितना निकला आर और आर कितना हो गया, थ्री आर हो गया। तो यहाँ पर क्या हो गया, इसका थ्री आर हो गया। उसी तरह से यहाँ पर देखिए ये क्या हो गया, आर और आर का क्या हो गया, टू आर हो गया, ठीक है। फिर अगेन ये आर और आर का क्या हो गया, टू आर हो गया, ये भी क्या होगा, टू आर हो गया। फिर अगेन ये टू आर और टू आर का क्या हो जाएगा, पैरेलल में आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। फिर अगेन ये आर प्लस आर और आर क्या हो जाएगा, ये दैट इज आर आर और आर कितना हो जाएगा, थ्री आर हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनली कितना क्या क्या बनेगा इसका मॉडिफाइड फिगर की अगर हम बात करें, दिस इज एम और एन टर्मिनल है, ठीक है। अब इसके क्रॉस क्या क्या कनेक्टेड है, एक तो आपका आर और आर यहाँ पे कनेक्टेड है, this is R and R, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, दोनों सीरीज में है, दिस इज टू आर, ठीक है। एक रेजिस्टेंस यहाँ पे कनेक्टेड है, this is three three R, और एक आर आपका नीचे क्या कनेक्टेड है, this is three R, this is three R, ठीक है, बस क्वेश्चन पूछा ही नहीं है। थ्री आर थ्री आर का कितना होगा, थ्री आर बाई टू, और थ्री आर बाई टू, अब पैरेलल विथ क्या हो जाएगा, दिस इज टू आर, कितना हो जाएगा R one R two plus R one by R two, क्या हो जाएगा आपका six R square upon two R divide by क्या होगा, दो दो चार, ये अपना seven R upon two, two two cancel out होगा, आर आर कैंसिल आउट हो गया, क्या हो गया six R upon seven, this is the right answer. ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन होंगे और भी क्वेश्चन कुछ लेकर के आएंगे हम लोग। That is tricky network theory के नेक्स्ट आपका जो लेक्चर होगा that is lecture number 10, उसमें कुछ और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे। ठीक है, इस लेक्चर में बस इतना ही और थैंक यू वेरी मच। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, कर लें ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का notification आपके पास पहुंचे सबसे पहले। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।